नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by Sandeep में। दोस्तों Deled 4th सेमेस्टर की तैयारी के क्रम में इंग्लिश के अभी तक हम दो वीडियोस अपलोड कर चुके हैं और आज हम यहाँ पर पार्ट थ्री लेकर आए हैं। इसके अंतर्गत आपको हम पढ़ाएंगे प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन में जो मेन मेन इंपॉर्टेंट प्रीपोजिशंस हैं उनके बारे में सिर्फ चर्चा करेंगे। सारे प्रीपोजिशन को हम यहाँ पर नहीं लेंगे, हम सिर्फ ऐसे प्रीपोजिशन लेंगे जो कई बार से रिपीट हो रहे हैं और प्रीपोजिशन से कम से कम तीन या चार नंबर के प्रश्न आपकी परीक्षा में आते हैं। तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, क्योंकि जितने भी प्रीपोजिशन हमने इसमें बताए हैं उन्हीं में से घुमा फिराकर आपसे प्रीपोजिशन पूछा जाएगा। तो वो कहाँ कहाँ यूज होते हैं, उनका क्या अर्थ है, उन सभी को हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए और लास्ट तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपके Deled 4th सेमेस्टर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी का निशान दबा लीजिए ताकि आने वाले सभी इंपॉर्टेंट वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे कि प्रीपोजिशन की परिभाषा क्या होती है। कभी अगर एक नंबर में प्रीपोजिशन की परिभाषा आ जाए तो वो भी आप लिख सको। Preposition is a word that indicates relationship between noun and pronoun and the other words in a sentence. यानी क्या है, प्रीपोजिशन वह शब्द है जो नाउन और प्रोनाउन का वाक्य के दूसरे शब्दों के बीच का संबंध बताता है। आगे क्या लिखा हुआ, preposition is always used before a noun और प्रोनाउन। जो प्रीपोजिशन होता है वो नाउन या फिर प्रोनाउन के पहले यूज होता है। अब इनके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, in, on, at, to, with, under, above, into, by, of, ये सब हैं इसके एग्जाम्पल्स। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स करके देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ऑन या अपॉन, इसका अर्थ कहाँ होता है, इसका यूज कहाँ होता है, के ऊपर के अर्थ में होता है जब कोई चीज टच करे, किसी भी चीज के ऊपर कुछ रखा है, मान लीजिए टेबल के ऊपर पुस्तक रखी है, मेरी पुस्तक टेबल पर है, यानी जो पुस्तक है वो टेबल को टच कर रही है, तो वहां पर ऑन का उपयोग होगा। My book is on the table, मेरा पेन भी टेबल पर है, my pen is also on the table. तो यहां पर ये चीज आप समझ गए कि ऑन का प्रयोग कहाँ करना है। ऑन का प्रयोग तब करना है जब कोई वस्तु जिस पर रखी वो उसको टच कर रही है। आगे देखते हैं ओवर का उपयोग कहाँ करते हैं, जब कोई चीज टच ना करे। जैसे the fan is over my head, fan मेरे सर के ऊपर तो है लेकिन वो मेरे सर को टच नहीं कर रहा, तो क्या है यहां पर ओवर का यूज होगा। The roof is over Madhur's head, Madhur के हेड के ऊपर छत है, छत जो है वो टच नहीं कर रही है, तो यहां पर ओवर का यूज होगा। जब चीज को टच ना करे तब ओवर, और जब चीज टच करे, जैसे टेबल के ऊपर पेन रखा है तो ये टच हो रहा है, तो वहां पर ऑन का उपयोग होगा। आगे देखते हैं इन, इन माने होता है में।
We are sitting in the drawing room, वह ड्राइंग रूम के अंदर बैठे हैं, हम लोग ड्राइंग रूम के अंदर बैठे हैं, तो यहां पर इन का उपयोग हो रहा है। Rajni is living in Mumbai, in Mumbai मैंने आपको पहले भी बताया था, जैसे कोई बड़ा शहर होता है तो वहां पर क्या होता है, वहां पर इन का उपयोग किया जाता है, तो ये भी आप थोड़ा याद रखिएगा। रजनी इज, बात करें विद इन की, विद इन का मतलब होता है के अंदर, मतलब कोई समय सीमा के अंदर। मैं यह काम पांच दिन में खत्म कर लूंगा, मतलब I shall finish this work within five days, ठीक है। तो ये क्या है, ये ड्यूरेशन बता दी गई कि विद इन फाइव डेज मैं कर लूंगा। रमन आगरा से पांच घंटे में आ जाएगा, यहां पर भी क्या है, ड्यूरेशन दे रखी पांच घंटे में आ जाएगा, और उसी ड्यूरेशन के हिसाब से ही काम करना है आपको, उसी ड्यूरेशन में काम करना है। तो Raman will come from Agra within five hours, ठीक है। जब कोई चीज ड्यूरेशन से बंधी होती तो वहां पर विद इन का उपयोग करते हैं। अंडर की बात करें तो my feet are under the table, मेरे पांव टेबल के नीचे हैं, ठीक है। जब किसी के नीचे की बात होगी तो वहां पर अंडर आएगा। अगला एग्जाम्पल है, बैग कुर्सी के नीचे है, the bag is lying under the chair. आगे देखते हैं, ऑफ की बात करेंगे तो यहां पर ऑफ जो होता है वो रिलेशनशिप दिखाता है। जैसे Prashant is brother of Mahesh, जो जो प्रशांत का महेश से रिलेशन है। He is student of Birla school, तो ही यानी उसका बिरला स्कूल से रिलेशन है कि वो वहां का स्टूडेंट है। I take care of you, मैं तुम्हारी केयर करता हूं, तो यहां पर क्या है, यहां पर ऑफ का उपयोग आया है। तो आप देख सकते हैं ऑफ ज्यादातर कहां यूज होता है, जहां पर रिलेशन होता है किन्हीं दो चीजों का। आगे देखते हैं ऑफ, ये वाला जो ऑफ होता है, एक तो ऑफ होता है जो रिलेशन दिखाता है और एक ऑफ होता है जो रिलेशन तोड़ता है, ओ डबल एफ। तो यहां पर देखिए, बिजली का बटन बंद करो, तो यहां पर क्या है, स्विच ऑफ द लाइट. तो बिजली का बटन बंद किया मतलब वहां पर संबंध टूट गए। आप देखेंगे जैसे ही बिजली का बटन बंद करेंगे तो लाइट बंद हो जाएगी, तो ठीक है। तो यहां पर क्या हो रहा है, संबंध विच्छेद हो रहा है। अपने कपड़े उतारो मतलब अपने शरीर से कपड़े को उतार दो, यहां पर भी क्या हो रहा है, संबंध विच्छेद हो रहा है, यानी जो रिलेशनशिप है वो टूट रही है, शरीर और कपड़े का रिलेशनशिप टूट रहा है यहां पर। तो टेक ऑफ योर क्लॉथ, जब रिलेशनशिप किन्हीं दो बीचों के, किन्हीं दो लोगों का, किन्हीं दो कह सकते हैं कि वस्तुओं का रिलेशन जब टूटता है तब वहां पर ऑफ का उपयोग होता है। आप यहां पर यह जरूर देखिएगा कि रिलेशन टूट रहा है या रिलेशन जुड़ा हुआ है। अगर जुड़ा हुआ है तो वहां पर ऑफ का उपयोग करेंगे, अगर रिलेशन टूट रहा है तो वहां पर ओ डबल एफ वाला ऑफ का प्रयोग करेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं फ्रॉम का क्या है। फ्रॉम माने होता है से। अंकित दिल्ली से आया, Ankit has come from Delhi.
भारत ने वर्ल्ड बैंक से लोन लिया है, India has taken loan from world. से का उपयोग होता है फ्रॉम। आगे देखते हैं, अगला है फॉर। फॉर माने होता है के लिए। Suresh Raina plays for India. तो यहां पर क्या है, जो सुरेश रैना है वो इंडिया के लिए खेलता है। आगे देखते हैं, मैं विवेक के लिए पेंसिल लाया हूं, I have brought a pencil for Vivek. यहां पर मैं ऐसे एग्जाम्पल्स आपको बता रहा हूं, ऐसे ही एग्जाम्पल्स आपकी परीक्षा में पूछे जाने की संभावना है। बात करते हैं एट की। एट माने होता है की तरफ। एट के कई और सेंटेंसेस में भी यूज होता है, वो अभी हम आगे और आपको बताएंगे। तुम मेरी तरफ क्यों देख रहे हो, Why are you looking at me. ज्यादातर लुक के साथ एट का ही प्रयोग होता है, याद रखिएगा, लुक के साथ अधिकतर जगह आपको एट का ही प्रयोग करना होता है। उसने बॉल मेरी तरफ फेंकी, मेरी तरफ, कभी भी तरफ की बात आएगी, जैसे यहां पर लिखा हुआ है एट माने होता है की तरफ, तो वहां पर सदैव एट का प्रयोग किया जाता है। He threw the ball at my side. बात करें विद की, तो I play with my friend. With का मतलब होता है के साथ, ठीक है, तो मैं अपने दोस्तों के साथ खेलता हूं, तो I play with my friends. Avya हमारे साथ स्कूल जाएगी, तो Avya will go to school with us. तो यहां पर विद का ये मतलब हो गया, विद का मतलब होता है के साथ। आगे देखते हैं बाय। बाय मतलब होता है के द्वारा। जब किसी को साधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है तो वहां पर बाय का उपयोग किया जाता है। जैसे this has been broken by Shyam, यहां पर श्याम को एज ए साधन यूज किया गया है कि श्याम के द्वारा ये तोड़ा गया है। This has been broken by Shyam. अगला जो एग्जाम्पल है वो देखिए, यह पत्र सरला के द्वारा लिखा गया है। यहाँ पर जो साधन है वो है सरला, तो जहां पर साधन का उपयोग किया जाता है, किसी के द्वारा काम किया जाता है, तो वहां पर हमें बाय का उपयोग करना चाहिए। This letter has been written by Sarla. आगे देखते हैं, आफ्टर की बात करें तो आफ्टर माने होता है के बाद। कनिका वर्तिका के बाद स्कूल से आएगी, Kanika will come from school after Vartika. तो यहां पर यह चीज समझना जरूरी है, अगर कभी के बाद का इस्तेमाल करना हो तो वहां पर आफ्टर का प्रयोग करना होगा। पापा दादाजी के बाद ऑफिस जाते हैं तो papa goes to office after grandfather. तो यहां पर इस चीज का ख्याल रखिएगा। अगेंस्ट की बात करें, अगेंस्ट का मतलब होता है के विरुद्ध। जब हम किसी के विरुद्ध बात करते हैं तो वहां पर अगेंस्ट का उपयोग होता है। राज कंप्लेन्स अगेंस्ट जय, राज जय के विरुद्ध शिकायत करता है। आगे देखते हैं अबाउट। अबाउट मतलब होता है बारे में, किसी के बारे में कुछ जब कहा जाए तो अबाउट होता है वहां पर। अपने शहर के बारे में कुछ बताओ, tell me something about your city. अपनी सफलता के बारे में बताओ, टेल अबाउट योर सक्सेस। तो यहाँ पर जब किसी के बारे में बात की जाए, किसी वस्तु के बारे में, किसी व्यक्ति के बारे में, तो किसी के भी बारे में बात की जाए तो वहां पर अबाउट का उपयोग होगा। आगे देखते हैं, यहाँ पर जैसा कि मैंने बताया था एट का कई और जगह भी यूज होता है। जैसे एट का उपयोग होता है फॉर ए स्पेसिफिक प्लेस और ए पॉइंट, किसी निश्चित स्थान और पॉइंट के लिए, जैसे at college, at home, at school, at the bottom, at the bus stop, at the corner. वह उसे बस स्टॉप पर मिल रहा है, he is meeting her at the bus stop. जब कोई निश्चित स्थान है, कोई निश्चित पॉइंट है, तो वहां पर एट का उपयोग होगा। उसी तरह यहां पर he is at home, he will be available at his work, he will always remain at the top. तो यहां पर आपने देखा कि यहां पर सब कुछ निश्चित है, निश्चित स्थान है, तो वहां पर एट का उपयोग हो रहा है। आगे देखते हैं, एट का उपयोग किसी निश्चित समय के लिए भी होता है, जैसे at noon, at dinner time, at bed time, at sunrise, at sunset. इसी तरह अगर कोई निश्चित समय है तो उसके लिए भी एट का उपयोग होगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर please wake up at 5:30 A M, exact time बता दिया गया कि 5:30 पर उठना है आपको, तो वहां पर please wake up at 5:30 A M. यहां पर कुछ लोग सोच सकते हैं कि ऑन का उपयोग होगा, लेकिन ऑन का उपयोग नहीं होगा। यहां पर यह तो बताया जा रहा है 5:30 पर, तो पर से सोच सकते हैं लोग कि ऑन हो सकता है, लेकिन ऑन नहीं होगा। यहां पर एग्जैक्ट टाइमिंग बताई जा रही है, तो यहां पर एट का उपयोग होगा। तो ये चीजें कंफ्यूजिंग होती है, तो इनको थोड़ा समझने की जरूरत है। आइए मसलों पर डिनर के समय चर्चा करें। डिनर एक फिक्स टाइम है, तो यहाँ पर एट का उपयोग होगा। Let's discuss the issues at dinner time. सूर्योदय पर पक्षी चहचहाना शुरू करते हैं, तो सूर्योदय यानी फिक्स टाइम है, यहाँ पर भी एट का उपयोग होगा। Birds start chirping and sunrise. आगे देखते हैं, इस क्षण मैं व्यस्त हूं, I am busy at the moment. We shall go to Mumbai at the weekend. जब कोई निश्चित समय है तो वहां पर हम एट का उपयोग करेंगे। बात करेंगे ऑन की, फॉर ए पर्टिकुलर डे और डेट की। अगर किसी खास दिन या खास तारीख की बात हो रही है तो वहां पर हम ऑन का उपयोग करेंगे, जैसे ऑन फोर्थ नवंबर, ऑन 27 सितंबर, ठीक है, on Independence Day, on my birthday, on New Year's evening, on Sunday, on Tuesday morning. अब हमने पहला कंप्यूटर 4 नवंबर को खरीदा था, तो यहाँ पर डेट आ रही, तो यहाँ पर ऑन होगा। We bought first computer on fourth November. वह 27 सितंबर 2012 को आया था। He had come on 27 September 2012।
स्वतंत्रता दिवस पर हमारी छुट्टी होगी, we shall have holiday on the Independence Day. मेरे जन्म दिवस पर सभी आए थे, तो यहाँ पर भी ऑन का उपयोग होगा, all had come on my birthday. He is getting married on New Year's evening. हम शनिवार को सुबह इंडिया पहुंचेंगे, तो यहाँ पर हो जाएगा we shall reach India on Saturday morning. तो यहाँ पर आपने देखा जब फिक्स्ड आपको समय बताया जा रहा है या किसी खास दिन या खास तारीख बताई जा रही है, जब किसी खास दिन या तारीख होगी तो वहां पर ऑन होगा। अगर कोई खास समय बता दिया जाए कि एट डिनर, तो वहां पर क्या होगा, वहां पर एट का उपयोग होगा। अगर कोई खास समय है तो एट का उपयोग होगा, अगर कोई खास दिन या तारीख है तो वहां पर ऑन का उपयोग होगा। ठीक है, ये दोनों बातें क्लियर कर लीजिए, कंफ्यूज मत होइएगा। अगर खास दिन है, खास तारीख है तो ऑन, अगर कोई खास टाइम है तो वहां पर एट। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रीपोजिशंस थे, उम्मीद करता हूं आपके समझ में आया होगा। तो यहाँ पर हम आपके लिए जो प्रश्न लेकर आए हैं उसका उत्तर हमें नीचे कमेंट बॉक्स में आप बताइए। India is playing dash Pakistan with of against none of these. तो यहाँ पर इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है नीचे हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपकी कोई समस्या या सुझाव है तो वो भी आप हमें नीचे कमेंट में बता सकते हैं। ओके दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।